दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं All India Youth Scholarship Entrance Examination के सारे डिटेल्स कैसे आप आप रेजिस्ट्रेशन कर पाएंगे क्या है स्कॉलर्शिप कौन कौन से स्टुडेंट इस स्कॉलर्शिप के सकते हैं और इनके इंपॉर्टेंट डेजिस्ट्रेशन पी और भी बहुत सारे डिटेल्स बताने वाला इस वीडियो को देखते नहीं करें आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हिट करें यह रेट के बटन को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आप लेटेस्ट वीडियो अफ्लोट सबसे पहले पानी के लिए सबसे बहले मैं बता दियों इस इसकॉलर्शिप का नाम है और इंडिया यूथ इसकॉलर्शिप एंट्रेंट्स एग्जामनेशन जिनकी स्वाट परम में AIYSEE तो यह कौन-कौन स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं तो मैं आप बता दी इसमें आप दे जकते हैं इंजिनिरिंग और मेडिकल वाले स्टूडेंट इसकॉलर्शिप लिए अप्लाई कर सकत हैं तो अप्लाई कैसे करना है आप यहां रेजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूं तो मैंने रेजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर दिया आप देख सकते हैं AYSEE Online Application Important Instruction to fill the Online Application सबसे पहले आपको basic information यहां fill up करना होगा फिर application details पर फोटो अप्रोट करना बढ़ेगा उसकार ओनलाइन करना बढ़ेगा तो मैं बता दो आपको यहां scan photograph लगेंगे और आपको इसमें application की फीए 1100 रुपे और all candidates SCST OBC और general इन सभी student को 1100 रुपे application fee pay करने होंगे इस scholarship को fill up क करने के लिए तो आप यहां से और भी details चेकर सकते हैं आइए registration start करते हैं देखते हैं क्या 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 फिलब करना है तो simply full name, other name, gender, address, email, phone number, category, education details, 12th appearing है तो appearing डाले अगर pass out होता तो pass out डाले coaching institution, how did you hear about AISSC तो आप बता सकते हैं अगर मेरे चैनल के मादियम से आपने देख रहे तो YouTube चैनल और मेरे चैनल का नाम लेख सकते हैं applying for course और भी basic details पे क्या आपना submit कर सकते हैं simply और आपको password और application ID generate कर भी जाएगी उसके बाद आप photo upload details photo upload कर सकते हैं तो payment कर सकते हैं तो यह simple procedure हैं की जिसको आप कर सकते हैं अब आये दिखते हैं इनकी important date तो आप यहां देख सकते हैं इनकी application form start होगी 10th September 2018 21 December 2018 तो 21 December तक ही form fill up किया जाएगा online offline examination की date है यहां पे 20 April 2019 से 24 में 2019 तक admit head आप download कर पाएंगे April to May 2019 और इनकी result announcement होगी last week of July 2019 में और scholarship distribution होगी last week of September में तो कौन-कौन लोग apply कर सकते हैं तो यह देखते हैं कौन-कौन student apply कर सकते हैं engineering और medical वाले student और कौन-कौन से college के लिए available होंगे कर से open करते हैं सबसे पहले engineering के लिए देखते हैं तो आप देख सकते हैं list of engineering college है जो भी अच्छे government और private के colleges हैं अगर उनमें student जाते हैं तो उन्हें scholarship provide किया जाता है और कितना scholarship हो वह भी मैं बताने वाला हूं आगे की इस वीडियो में तो आप देखते हैं देख सकते हैं आप बहुत सारे अच्छे-च्छे college और government college है और बहुत सारे EICT approved college है तो लगबग EICT approved चितने भी college है उन सबी में scholarship दिया जाए अगर आप इस scholarship exam को देते हैं और result में pass करते हैं तो क्या-क्या prizes है मैं वह भी दिखाने वाला हूं तो आप Engineering college की list है यह check कर सकते हैं कि आपको इन में से कौन से college में जाना है और यहां हम देख सकते हैं list of medical colleges यहां भी बहुत सारे college दे दी गई हैं जिसमें scholarship provide कि जाएंगे अगर आप इस exam को में exam देते अगर हम लोग syllabus की बात करें तो आप देख सकते हैं physics की syllabus है साथ में chemistry और biology भी मिल जाएगी आपको तो मैं link description में डाल दूँगा आप syllabus पी चेक कर सकते हैं engineering और medical के student और भी details में बताता हूं आपको अगर basic syllabus की बात की जाए तो मैं आपको देख को बताता हूं जो आप लोगों ने class 11 और 12 में पढ़ा है उन्हीं में से उचा जाएगा physics, industry, mathematics और biology के जिए तो आप उसी को prepare करें जाके आपको कोई problem ना हो तो आएगे देखते हैं आप exam center कहां पर उपलग है जिनमें आप जाके exam दे सकते हैं आपने अगर form फिलप किया है तो आएगे देखते हैं सबसे पहले examination center जो आपके सबसे नजदी के nearby है महां पर आप center choose कर सकते हैं और exam जाके दे सकते हैं structure of online test है देखते हैं duration of examination 90 minutes है question type objective होंगे multiple choice होंगे और physics, chemistry, mathematics के 30-30 questions होंगे total 90 questions होंगे और सबसे important no negative marking है तो आप सारे question में tick कर सकते हैं तो यह अच्छी बात है तो आए देखते हैं layout of scholarship तो इससे कैसा check कर पाएंगे scholarship क्लिक करते आप यहां से क्लिक कर सकते हैं इनका layout बहुत सिंपल है आप देख सकते हैं या different part of country student have clear the examination आपको exam clear करना पड़ेगा scholarship will be given to the student who appeared and selected in our process तो जो भी इस exam के application को हमको fill up करता है और exam में pass करता है उनके लिए qualifying percentage 55% कम से कम आपको scholarship अगर मिलेगी तो आप 55% marks पाने चाहिए मतलब आपको 55% तक number चाहिए तभी आपको scholarship provide की जाएगी scholarship reward will be valid for qualified student if they get admission into medical engineering college in the same and current academic year अगर आपने scholarship scholarship पाया 55 या उससे उपर और आप उसी साल मतलब अगले साल 2019 में engineering college या medical college में admission लेते हैं तो आपको scholarship दी जाएगी यहां देख सकते है 90% या 90 से कम percentage आप लाते हैं तो आपको engineering में four year और medical में five year scholarship provide की जाएगी अगर आप 86 to 89% लाते हैं तो इंजिनिंग में third year और medical में भी थ्री येर अगर थ्री थ्री येर तोनों में scholarship आप पाएंगे अगर आप 81 to 85% लाते हैं तो 1.5 ये इंजिनिंग में और two year medical में four scholarship पाते हैं 76% to 80% पाते हैं तो first semester इंजिनिंग और first year medical college में four scholarship दी जाएगे और आप 71 to 75% पाते हैं three months stipend three month stipend four scholarship दी जाएगी और आप 55 to 70% पाते हैं तो आपको reward में laptop टाबलेट और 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 भी scholarship प्रवाइड की जा सकती हैं और यह आप यहां देख सकते हैं यहां सारे details भी दे दी गई दोस्तों आप अगर इंजिनिंग और medical में career बनाना चाहते हैं तो इस scholarship को जरूर अप्लाइए करें आप अच्छे मर्क्स लाएं ठाकि आपको scholarship प्रोवाइड हो मतलब आपको कॉलेज में फी देट में कोई दिक्कत नहों इस scholarship के तुरूर आपको फी मिल जाए जोश्तों अगर आपको इस website के लिंक चाहिए तो आप description में चेक कर सकते हैं और आप इस application form को फिलप करना चाहते तो 21 दिसम्बर के पहले फिलप कर लें 21 दिसम्बर इंका लास्ट एट है आप सिंप्ली प्रेजिस्टेशन पर क्लिक करके यह application form फिलप कर सकते हैं अगर दोस्तर यह वीडियो अच्छा आगा तो इसे लाइक कर दिया और कोई दी क्योरी हो तो कमेंट करें दोस्तों आप हम आप हैं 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 आप झाल झाल